bitcoin का प्राइस 69,000 के ऑल टाइम हाई को टच करने के बाद क्रैश हो गया और bitcoin में बियर रन स्टार्ट हो गया। लास्ट मंथ जून में bitcoin ने ऑलमोस्ट 70,000 के प्राइस को टच किया है और अब सबसे बड़ा क्वेश्चन सभी के माइंड में यही है कि bitcoin का बॉटम कहाँ पर है और कब bitcoin में बॉटम बनेगा। आज की वीडियो में हम इन्हीं दो क्वेश्चन के आंसर ढूंढने की कोशिश करेंगे bitcoin के चार्ट को एनालिसिस करके। और अगर आप भी जानना चाहते हो कब और कहाँ bitcoin का बॉटम बनने वाला है तो वीडियो को बिना स्किप किए एंड तक जरूर देखिए। Welcome to our channel Crypto Minders. अगर आप हमारे चैनल पर न्यू हैं तो सब्सक्राइब बटन पर क्लिक करके चैनल को सब्सक्राइब करें। सबसे पहले bitcoin का वीकली चार्ट देखते हैं with 120 day moving average. Bitcoin के चार्ट पर आप देख सकते हैं bitcoin के लास्ट 10 ईयर में दोनों लाइन ने एक दूसरे को बस दो बार ही क्रॉस किया है एंड रिसेंटली इन दोनों लाइनों ने थर्ड टाइम एक दूसरे को क्रॉस किया है। सबसे पहले क्रॉस किया है 2015 के bitcoin crash में और इसके क्रॉस करने के दो वीक के बाद ही bitcoin ने अपना बॉटम बनाया था और उसके बाद एट नाइन मंथ तक bitcoin का प्राइस एक रेंज में ही कंसोलिडेट करता रहा है। नेक्स्ट 2018 के bitcoin crash में फिर से ये क्रॉसओवर बना था एंड जिस वीक में ये क्रॉसओवर बना था वो वीक ही bitcoin ने अपना बॉटम बनाया था, जिसके बाद bitcoin पाँच से छः मंथ तक एक ही रेंज में कंसोलिडेट करता रहा। करंटली bitcoin के प्राइस चार्ट को देखें तो अब फिर से bitcoin के प्राइस में डाउन ट्रेंड चल रहा है और थर्ड टाइम फिर से क्रॉसओवर बन रहा है और इस क्रॉसओवर के जस्ट बाद bitcoin में एक शार्प डिक्लाइन देखने को मिला और bitcoin ने ऑलमोस्ट 70,000 के लेवल को टच कर लिया था, जिसके बाद bitcoin अभी तक 18,000 के नीचे नहीं गया है लास्ट टू वीक से। एंड लास्ट टू टाइम जब ये क्रॉसओवर बना था तब bitcoin ने इसके आसपास ही अपना बॉटम बनाया था। इसका मतलब हम ये मान लें कि bitcoin ने अपना बॉटम बना लिया है और अगर bitcoin ने अपना बॉटम बना लिया है तो आगे क्या होगा, प्राइस कब तक यहाँ रहने वाला है या फिर हमें एक बिग रैली देखने को मिल सकती है या नहीं। इन सवालों के जवाब हम आगे की वीडियो में और डिस्कस करेंगे। उससे पहले हम bitcoin के एक और चार्ट को एनालाइज करते हैं। इस चार्ट में हमने आरएसआई इंडिकेटर का यूज़ किया है bitcoin के मंथली चार्ट पर। आरएसआई इंडिकेटर हमें शो करता है कि कोई भी एसेट ओवरबोट जोन में है या फिर ओवरसोल्ड जोन में है। आरएसआई इंडिकेटर की अपर साइड ओवरबोट जोन होती है and down side oversold zone को शो करती है। अगर हम bitcoin के मंथली चार्ट को देखें आरएसआई इंडिकेटर का यूज़ करके, आरएसआई इंडिकेटर पर आप देख सकते हैं जब भी आरएसआई लाइन 100 और 90 के लेवल के बीच होती है तब bitcoin अपने ऑल टाइम हाई पर होता है और जब भी ये पर्पल लाइन 40 लेवल के क्लोज होती है तब bitcoin का प्राइस अपने बॉटम के अराउंड होता है। आप देख सकते हैं 2015 में पर्पल लाइन ग्रीन लाइन के बिल्कुल पास थी, उसी टाइम bitcoin ने अपना बॉटम बनाया था और वो बेस्ट अपॉर्चुनिटी थी इन्वेस्टर्स के लिए crypto में इन्वेस्ट करने की।
जिसके बाद bitcoin ने 900 टाइम्स का मैसिव रिटर्न दिया था। इसके बाद अगेन 2000 एंड में फिर से पर्पल लाइन ने ग्रीन लाइन के बिल्कुल क्लोज ट्रेड किया, तभी bitcoin ने अपना बॉटम बनाया था, जिसके बाद फिर से bitcoin ने बहुत अच्छा रिटर्न इन्वेस्टर्स को बना के दिया था। और अब एक बार फिर से पर्पल लाइन ने ऑलमोस्ट टच कर लिया है ग्रीन लाइन को। दोनों चार्ट जो मैंने आपको दिखाए हैं डिफरेंट डिफरेंट इंडिकेटर के साथ है। दोनों यही इंडिकेट कर रहे हैं कि कहीं ना कहीं bitcoin बॉटम के पास ही है या फिर जल्दी bitcoin बॉटम बना सकता है। अब एक और चार्ट को हम देखते हैं, वो भी एक और इंडिकेटर के साथ, जिसे कहते हैं पीआई साइकिल बॉटम इंडिकेटर। वैसे तो इस इंडिकेटर को इन्वेस्टर्स स्ट्रांगली फॉलो नहीं करते हैं, बट bitcoin के लास्ट टू बियर मार्केट में पीआई साइकिल इंडिकेटर ने बहुत ही परफेक्ट वर्क किया है bitcoin के बॉटम को आइडेंटिफाई करने में। 2015 बियर मार्केट में जब इस इंडिकेटर ने क्रॉसओवर बनाया था, उसके नेक्स्ट वीक में ही bitcoin ने अपना बॉटम बनाया था। और 2018 के bitcoin crash में भी जब ये क्रॉसओवर बना, उसके दो वीक के बाद ही bitcoin ने अपना बॉटम बना लिया था। अब bitcoin के करंट प्राइस चार्ट को देखते हैं तो इस इंडिकेटर पर क्रॉसओवर बनने ही वाला है और दोनों लाइन ऑलमोस्ट क्रॉसिंग पॉइंट पर ही है। लास्ट टू टाइम पर पीआई इंडिकेटर ने बिल्कुल बिल्कुल प्रिसाइजली बॉटम बताया था। क्या इस बार भी ऐसा होने वाला है? हमने जितने भी चार्ट देखे वो हमें यही इंडिकेट कर रहे हैं कि bitcoin अपने बॉटम के पास है। क्या इस बार भी ऐसा ही होने वाला है? क्वेश्चन अभी भी वही है, क्या इस बार ऐसा होने वाला है? क्या bitcoin ने अपना बॉटम बना लिया है सेवन थाउजेंड फिफ्टीन हंड्रेड डॉलर पर? अभी के मार्केट सिनेरियो को देखें तो जितने भी crypto से रिलेटेड एनालिसिस या पोल्स हो रहे हैं, उनका यही कहना है कि मार्केट में बॉटम अभी नहीं बना है। bitcoin का प्राइस फिफ्टी थाउजेंड और इवन टेन थाउजेंड को भी टच कर सकता है, बहुत लोगों का कहना है। और सेवेंटी से एटी परसेंट का यही मानना है और वो इस बात से एग्री करते हैं। और जब सब लोग मार्केट में एक ही बात से एग्री कर रहे होते हैं, तभी मार्केट में यूजुअली उसके अपोजिट होता हुआ हमें दिखाई देता है। आप किसी भी फाइनेंशियल मार्केट को देख सकते हो। अगर मेरे पॉइंट ऑफ व्यू की बात करूं तो bitcoin कहीं ना कहीं अपने बॉटम के पास है या फिर एक से दो वीक में bitcoin बॉटम बना सकता है। बट एक बात ज़रूर है, मार्केट कभी भी अप एंड डाउन नहीं चलता है। जब भी मार्केट बियर रन कंप्लीट करके बॉटम बनाता है, उसके बाद मार्केट लॉन्ग टाइम तक कंसोलिडेट फेज में रहता है, जो सिक्स मंथ से वन ईयर तक का भी हो सकता है। आप ये बिल्कुल मत एक्सपेक्ट करिए कि आज मार्केट ने बॉटम बना लिया तो वो नेक्स्ट सिक्स मंथ में ऑल टाइम हाई को टच करने वाला होगा। ऐसा किसी भी मार्केट में नहीं होता है, इसलिए दो हज़ार बाईस से कुछ एक्सपेक्ट हम नहीं कर सकते हैं। ये मेरा पॉइंट ऑफ व्यू है दोस्तों, और मैं पूरी तरह से गलत भी हो सकता हूँ, इसलिए कोई भी डिसीज़न लेने से पहले अपनी खुद की रिसर्च ज़रूर करें। ये था दोस्तों आज का हमारा वीडियो। आई होप आपको मेरा ये वीडियो अच्छा लगा होगा, इसलिए वीडियो को लाइक एंड शेयर कर दीजिए एंड लास्ट हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। थैंक यू, जय हिंद।